हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आज मैंने ये पांच तरह की पंचमेल दाल बनाई हुई है। इसको दाल को अच्छे से मैंने धो लिया है। आधी कटोरी दाल ली थी, इसको बहुत अच्छे से दो पानी से धो करके मैंने प्रेशर कुकर में इसको डाल दिया। उसके बाद मैंने दो कप पानी इसमें ऐड किया है। आप अपनी आवश्यकता के अनुसार पानी ऐड करें, पानी ज़्यादा नहीं डालेंगे। और यहाँ पर मैंने दो प्याज को छील कर चार टुकड़ों में काट लिया था। दो दो इंच अदरक का टुकड़ा, हरी मिर्च दो, दो टमाटर, यहाँ पर हरी धनिया थोड़ी सी, और यहाँ पर लहसुन मैंने छील के चार पांच कलियाँ डाली हैं, नमक है और हल्दी। लास्ट में मैं यहाँ पर एक चम्मच देसी घी ऐड करूँगी। देसी घी दाल को पकने में भी सहायता करता है और इसका टेस्ट भी इन्हेंस कर देता है। और मैंने थोड़ी सी हींग भी डाल दी थी। और यहाँ पर मैंने प्रेशर कुकर में प्रेशर लगाकर तीन सीटी लाई और ये दाल बनकर तैयार हो गई है। दाल बहुत अच्छे से पक चुकी है और इसको मैं चमचे से थोड़ा सा चला चला के घोट लूँगी, सिर्फ यहाँ तक कि टमाटर और प्याज अच्छे से मिक्स हो जाए। दोस्तों, यहाँ मैं आपको बताना चाहूँगी, अगर ये मेरी रेसिपी आपको पसंद आ रही हो तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा, सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। यहाँ पर एक पैन ले लिया है, पैन में देसी घी डालकर उसमें थोड़ा सा जीरा चटकने के बाद प्याज डाल दिया है। प्याज लाल हो जाए तो वहाँ पर मैं हींग डालूँगी थोड़ा सा, और गैस बंद करके मैं इसमें कश्मीरी लाल मिर्च ऐड करूँगी। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, गैस बंद करने के बाद ही कश्मीरी मिर्च डालिएगा, नहीं तो इसका जल जाने के बाद इसका फ्लेवर ख़राब आता है। और ये देखिए कलर कितना अच्छा सा आ गया है। दाल भी ऐसे गाढ़ी सी बनाइएगा, बहुत ही अच्छी लगती है दोस्तों। ऐसे दाल अगर आप बनाते हैं तो यहाँ पर सब्जी की कोई ज़रूरत नहीं होती है और बहुत ही टेस्टी दाल बनी थी। यकीन मानिए दोस्तों, एक बार बनाकर ज़रूर देखिएगा। और जी इसको मैंने हरी धनिया से डेकोरेट किया है। Thank you दोस्तों।